Welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं आज की इस क्लास में। आज हम लोग बात करेंगे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। अगर आप सभी भी किसी भी सरकारी जॉब की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है दोस्तों, क्योंकि बात करने वाले आज हम Rashtrapati se sambandhit mahatvpurn दोस्तों साठ प्रश्नों के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर दोस्तों उन सारे प्रश्नों का संग्रह लिया गया है जहाँ से कि आप सभी के एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। और सारे प्रश्न दोस्तों यकीन मानिएगा सारे प्रश्न सिलेक्टेड और इम्पोर्टेंट और प्रीवियस ईयर्स लिए गए हैं दोस्तों। कहीं ना कहीं सारे प्रश्न आप सभी के एसएससी का एग्जाम हो या रेलवे एग्जाम हो या बीपीएससी हो या आईएएस हो, उन सभी एग्जाम में ये प्रश्न पूछे गए हैं। तो आप सभी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आप सभी को यहाँ से बहुत सारे अच्छे खासे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। और आज की क्लास का जो पहला क्वेश्चन है आप सभी की स्क्रीन पर, वीडियो को एंड तक आप सभी जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं लास्ट में बताने वाला हूं कि आप सभी इसका पीडीएफ कहां पर जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? भारतीय संविधान के अनुसार देश का प्रथम नागरिक कौन होता है फ्रेंड्स, ये आप सभी से प्रश्न पूछा गया है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होता है फ्रेंड्स वो भारत का प्रथम नागरिक के रूप में जाने जाते हैं। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं, जो कि प्रश्न दोस्तों बीपीएससी प्री एग्जाम में पूछे गए प्रश्न भी हैं, ठीक है ना। अब आप सभी देख सकते हैं कि राष्ट्रपति से इतना अच्छा खासा प्रश्न इतने बड़े बड़े एग्जाम में भी पूछे जा रहे हैं, ठीक है ना। तो बात करते हैं दूसरे नंबर प्रश्न की, कह रहे कि भारत में संघ राज्य क्षेत्रों का प्रशासन किसके द्वारा संचालित किया जाता है। थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा करके पूछ पूछ सकता है आप सभी से, तो उन सारे प्रश्नों को हम लोग देखेंगे जहां से कि प्रश्न पूछने का उसका आ, आ, लगा सकते हैं आइडियाज, ठीक है ना। करें कि भारत में संघ राज्यों राज्य क्षेत्रों का प्रशासन किसके द्वारा संचालित किया जाता है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर ए में है राष्ट्रपति, बी में प्रधानमंत्री, सी में है मुख्यमंत्री और डी में दोस्तों जिलाधिकारी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना, राष्ट्रपति हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं, प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन दोस्तों आरआरबी के एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है, ठीक है ना।
तो बात करते हैं तीसरे नंबर प्रश्न की, करें कि भारत के राष्ट्रपति की मर्जी तक, भारत के राष्ट्रपति के मर्जी तक निम्नलिखित में से कौन अपने पद पर रह सकता है? राष्ट्रपति के जब तक मर्जी रहेगा दोस्तों तब तक ये जो अधिकारी है वो अपने पद पर रह सकता है। वो निम्नलिखित में से कौन अधिकारी है? ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, बी में कह रहा है कि चुनाव आयुक्त, सी में कह रहा है दोस्तों राज्यपाल और डी में कह रहा है लोकसभा अध्यक्ष। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा राज्यपाल, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। राज्यपाल दोस्तों तब तक रह सकता है जब तक कि अपने राष्ट्रपति इसको हटा ना दे अपने मर्जी के अनुसार। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं, प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार का रेफरेंस की भारतीय गणतंत्र का सॉरी भारतीय गणतंत्र का वह कौन सा राष्ट्रपति था जो सदा भारतीय धर्मनिरपेक्ष को सर्व सर्वधर्म समभाव करता था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए में कह रहे कि जो कि देखिए एसएससी के एग्जाम में पूछे गए प्रश्न, एसएससी के एग्जाम में ये प्रश्न पूछा गया है। तो वही बता रहा हूँ दोस्तों कि सारे प्रश्न सिलेक्टेड और इंपोर्टेड आप सभी के लिए लिए गए हैं। अगर आप सभी भी ये साठ क्वेश्चन को अटेंड कर लेते, पूरा वीडियो को एंड तक देख लेते, तो आप सभी को I think मतलब कमी आशा है कि आप सभी को किसी एग्जाम में प्रश्न छूटने का चांस है। और मैं तो गारंटी के साथ कहता हूँ कि इससे बाहर कोई एग्जाम में प्रश्न आ ही नहीं सकता है, क्योंकि सारे कैटेगरीज का प्रश्न इसमें इंक्लूड किए गए हैं, ठीक है ना। बात करते हैं दोस्तों चार का राइट आंसर क्या हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए में डॉक्टर एस राधाकृष्णन, बी में डॉक्टर जाकिर हुसैन, सी में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और डी में ज्ञानी जैल सिंह। ऑप्शन नंबर दोस्तों ए हो जाएगा डॉक्टर एस राधाकृष्णन जी हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। प्रश्न नंबर फाइव का रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति के निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति के निर्वाचन का भाग है परंतु उसके महाभियोग अधिकरण का भाग नहीं है। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति के निर्वाचन का भाग है परंतु उसके महाभियोग अधिकरण का भाग नहीं है। ये एग्जाम में दोस्तों आईएएस के प्री आईएएस के प्री एग्जाम में आ, आ, प्रश्न बना हुआ है, ठीक है ना। तो देख सकते हैं कि कितना अच्छे खासे एग्जाम में प्रश्न ये भी पूछे जा रहे हैं राष्ट्रपति से रिलेटेड। तो ये बोल रहा हूँ कि अच्छा खासा एक टॉपिक है जिससे कि अच्छे खासे एग्जाम में प्रश्न अच्छे खासे पूछे जाते हैं, ठीक है ना।
तो बात करते हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, राज्यों के विधानसभाएं। राज्यों के विधानसभाएं उसके महाभियोग के में नहीं आते हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ने से पहले दोस्तों आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आप सभी भी हमारे चैनल पर नई बार आए तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो आप तक सबसे जल्द पहुंचे। दोस्तों मैं आपसे बता दूं कि अगर आप सभी भी Bihar police, S S C M T S, Delhi police, M P police या दोस्तों आप सभी S S C M T S exam की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे इसी चैनल पर दोस्तों प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा। आप सभी के लिए दोस्तों प्लेलिस्ट में प्रीवियस इस क्वेश्चन को सॉल्व करवाए हैं, जहां से कि आप सभी जाकर अपने स्टडी को दोस्तों कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो जाकर के प्लेलिस्ट एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः दोस्तों कह रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अंतर्गत राष्ट्रपति संघीय मंत्रिपरिषद की सलाह मांगने के लिए बाध्य है? तो ये कौन से संविधान में दोस्तों दिया गया है? ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है कि संविधान चौहत्तर के अनुसार, बी में अनुच्छेद पचासी के अनुसार, सी में अनुच्छेद छियासी पचास के अनुसार और डी में है अनुच्छेद 101 के अनुसार। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार यह बाध्य है कि ये उनसे सलाह ले सकता है। ये दोस्तों U P P C S C के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है और ये एस एस सी के एग्जाम में पूछे गए प्रश्न जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आप सभी के लिए, ठीक है ना। बात करते हैं सेवन नंबर प्रश्न की, कह रहा है कि भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन है? भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन है दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राष्ट्रपति। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर आठ नंबर कह रहा है कि जो कि दोस्तों U P P C S pre के एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है ना। तो सिलेक्टेड प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार किसके पास है ना। ये कह रहा है कि दोस्तों निम्नलिखित में से किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने के लिए करने का संवैधानिक अधिकार किसके पास है? तो वो अधिकार की बात करें दोस्तों तो अपना राष्ट्रपति के पास है, पास है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी या तो प्रश्न को साथ में नोट करते हुए चले या स्क्रीनशॉट लेते हुए चले, या दोस्तों आप सभी वीडियो को एंड तक बने रहिएगा ताकि मैं लास्ट में बताऊंगा कि आप सभी पीडीएफ को कहां पर डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। बात करते हैं अगले प्रश्न की और दोस्तों, प्रश्न नंबर नौ जो कि आरआरबी के एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है।
कह रहा है कि विदेशी देशों के सभी राजपूतों, राजपूतों नहीं होगा यहाँ पर, राजदूतों होना चाहिए, यहाँ पर राजदूतों दोस्तों, ठीक है, न कि राजपूतों। यहाँ पर जाति बिरादरी की बात नहीं किया जा रहा है, यहाँ पर राजदूतों है का कमिश्नरों के प्रत्यय पत्र किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? तो वो पत्र दोस्तों किसके द्वारा प्राप्त किया जाता है? तो वो राष्ट्रपति के द्वारा दोस्तों प्राप्त किया जाता है। Option number C is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों दस नंबर, भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन एक कुछ समय के गुट पर गुट गुट निरपेक्ष आंदोलन के महासचिव भी थे? ये दोस्तों आईएएस के प्री एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है। इसका राइट आंसर हो जाएगा Giani Zail Singh, option number C हो जाएगा दोस्तों, ज्ञानी जैल सिंह हो जाएंगे। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं दोस्तों, जो कि एसएससी के एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है आप सभी का, तो इम्पोर्टेंट प्रश्न हो जाते हैं। राष्ट्रपति को कौन सहाय मंत्र मंत्रणा देता है दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा कि राष्ट्रपति को ये चीज़ कौन देता है, तो ये देता है दोस्तों संघीय मंत्री परिषद, ऑप्शन नंबर दोस्तों डी हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं, प्रश्न नंबर बारह। बारह नंबर प्रश्न कर रहा है कि राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अध्यादेश जारी करता है? तो राष्ट्रपति कौन से संविधान के अनुसार अध्यादेश जारी करता है, ये यूपीएससी के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अनुच्छेद 123 के अनुसार राष्ट्रपति अध्यादेश को जारी कर सकता है, अनुच्छेद 123 के अनुसार। बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर दोस्तों, जो कि आरआरबी के एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं। कह रहे कि यदि भारतीय उपराष्ट्रपति यदि भारतीय उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र पद त्याग करने का निर्णय लेते हैं तो वो अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करके लिखेंगे? तो वो अपना त्यागपत्र दोस्तों राष्ट्रपति को संबोधित कर करके लिखेंगे। सिंपल से कहने का मतलब है दोस्तों समझिएगा कि अगर उपराष्ट्रपति भी अपना त्यागपत्र देना चाहे तो वो राष्ट्रपति के आ, को संबोधित करके अपना अपना त्यागपत्र लिख सकते हैं। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं दोस्तों, चौदह नंबर प्रश्न, नामांकन के समय राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों को जमानत के तौर पर कितने रुपया जमा करना पड़ता है? ये भी दोस्तों यूपीपी सीएससी के एग्जाम में दोस्तों पूछे गए प्रश्न है। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पंद्रह हजार, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर पंद्रह का है कि राष्ट्रपति चुनाव का विवाद का निपटारा कौन करता है? जो कि दोस्तों यहाँ पर बीएड ये दोस्तों आ, कौन से एग्जाम में पूछा था? बीईडी, बीएड के एग्जाम में शायद पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है ना। तो कह रहे कि राष्ट्रपति चुनाव का विवाद का निपटारा कौन करता है? तो इसमें से दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय करता है। कौन करता है फ्रेंड्स? सर्वोच्च न्यायालय करता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों जो कि जेपीएससी के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, कह रहा कि अप्रत्याशी वनों की पूर्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन भारत की आकस्मिक निधि निधि से धन निकालता है? निधि से धन निकालता है, और देख लेते हैं थोड़ा सा कि गलती तो नहीं ना। हाँ, निधि से धन निकाल सकता है दोस्तों। तो अपना राष्ट्रपति है जो कि निधि से दोस्तों धन अपना निकालने के लिए जो वनों के जो आपूर्ति के लिए अगर पैसा की कमी हो तो ये निकाल सकता है, बाकी कोई भी पैसा जा कर के निकाल नहीं सकता है, राष्ट्रपति होते ही यार है, ठीक है ना। बात कर लेते हैं दोस्तों दस नंबर सत्रह नंबर प्रश्न की, जो कि बीपीएससी बीपीएससी के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है कि श्रीमती प्रतिभा पाटिल का राष्ट्र भारतीय गणतंत्र के राष्ट्रपति के रूप में क्रम क्या है? यानी कि जो प्रतिभा देवी सी पाटिल, प्रतिभा श्रीमती प्रतिभा पाटिल जो राष्ट्रपति बनी थी वो कौन सी नंबर की थी? तो वो थी दोस्तों बता दें कि वो बारह नंबर की थी, बारहवां नंबर पर थी, ठीक है ना। अगले प्रश्न पर बात कर लेते हैं, प्रश्न नंबर अठारह, भारत में राष्ट्रपति पद का प्रावधान किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो अनुच्छेद की बात करें दोस्तों कि किस अनुच्छेद से संबंधित है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा और बताने का प्रयास भी कीजिएगा, ठीक है ना। ऐसे बैठे रहने से कुछ दोस्तों होने वाला है नहीं। तो आप लोगों और कोई भी क्वेश्चन पता हो होता है तो फटाक से उसका आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में कि इसका आंसर ये होगा, उसका आंसर वो होगा, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों क्या कर रहा है कि आ, भारत में राष्ट्रपति का प्रावधान किस अनुच्छेद के अंतर्गत दिया गया है? तो इसमें बात करें दोस्तों कि आ, जो इसमें से जो राइट आंसर हो जाए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर तो दोस्तों ऑप्शन में दिया ही नहीं, क्योंकि यहाँ पर होना चाहिए था दोस्तों तीन सौ छप्पन। तीन सौ छप्पन तो दोस्तों ऑप्शन में दिया ही नहीं है। कह रहा है कि भारत में राष्ट्रपति पद का प्रावधान, शासन का प्रावधान किस अनुच्छेद में दिया गया है, तो वो तीन सौ छप्पन अनुच्छेद में दिया गया था। अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर उन्नीस कर रहा है कि राज्य का प्रमुख कौन होता है? तो राज्य के प्रमुख की बात करें दोस्तों तो आपसे पास ये क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सभी फटाफट जवाब दीजिए कि राज्य का प्रमुख कौन होता है। तो राज्य के प्रमुख की बात करें दोस्तों तो भारत का राष्ट्रपति होता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। थोड़ा सा फास्ट करते हैं दोस्तों क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा और टाइम बहुत कम है हमारे पास, ठीक है ना। बीस नंबर प्रश्न है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? भारत के प्रथम राष्ट्रपति की बात करें दोस्तों तो अपना डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बात कर लेते हैं, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति की बात करें तो प्रतिभा देवी सी पाटिल जी हो जाती हैं।
प्रतिभा देवी सिंह पाटिल जी जो थी वो भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति थी, ठीक है ना। और यहीं पर दोस्तों आपसे एक जवाब दे दीजिए दे दीजिएगा आंसर में कि भारत की प्रथम महिला यूपीएससी अध्यक्ष अध्यक्ष कौन थी, यूपीएससी के अध्यक्ष कौन बनाई दी गई थी, पहली बार दोस्तों माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली महिला कौन थी। ये दो क्वेश्चन का आंसर बस कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा, ठीक है ना। बात करते हैं दोस्तों ट्वेंटी टू नंबर प्रश्न की, भारत में राष्ट्रपति पद के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो न्यूनतम आयु की बात करें कम से कम आप सभी का दोस्तों थर्टी फाइव होना चाहिए, यानी पैंतीस वर्ष आप एज के आप हैं तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं ना। बात करते हैं दोस्तों आपकी एलिजिबिलिटी की बात किया जा रहा है, थोड़ा सा मजा कर लिए, ठीक है। ट्वेंटी थ्री नंबर प्रश्न है कि तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति की बात करें दोस्तों तो अपना भारत के राष्ट्रपति ही होता है, ठीक है ना। इसके थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट की ओर बात कर लेते हैं कि तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति होता है, जिन्हें जिनके अंतर्गत थल सेना, वायु सेना तथा जल सेना आता है। बात करें दोस्तों आर्मी, एयरफोर्स और नेवी आता है, ठीक है ना। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की ओर दोस्तों, जो कि 24 नंबर प्रश्न में दिया गया है। कह रहा है कि लोकसभा एवं राज्यसभा में राष्ट्रपति कुल कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो कह रहे हैं दोस्तों कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों को मिलाकर के बात किया जा रहा है कि जो राष्ट्रपति है कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, चौदह सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। इसके थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं दोस्तों कि इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट कहता है कि राज्यसभा में बारह सदस्य तथा लोकसभा में दो सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत कर सकता है, ठीक है ना। बात कर लेते हैं फ्रेंड्स अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर पच्चीस कह रहा है कि राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए किया जाता है? तो राष्ट्रपति के चुनाव की बात करें दोस्तों कि कितने वर्षों के लिए किया जाता है, तो राष्ट्रपति का चुनाव पाँच वर्षों के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं दोस्तों, छब्बीस नंबर प्रश्न कर रहा है कि भारत का राष्ट्रपति कौन, राष्ट्रपति को कौन शपथ दिलवाता है? यानी कि दोस्तों भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं, जब भारत के राष्ट्रपति अपने पद को ग्रहण कर रहे होते तो उस समय उनको शपथ कौन दिलवाता है, ठीक है ना। तो वो दिलवाता है दोस्तों भारत का मुख्य न्यायाधीश। भारत का दोस्तों मुख्य न्यायाधीश जो होता है राष्ट्रपति को शपथ दिलवाता है, ठीक है ना। या तो गोपनीयता का शपथ हो या पद का शपथ हो, दोनों यही दिलवाता है, ठीक है ना। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं। सत्ताईस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश को पद की शपथ कौन दिलवाता है? भारत के मुख्य न्यायाधीश। अब दोस्तों मुख्य न्यायाधीश जो जो था वो तो राष्ट्रपति को शपथ दिलवा दिया, ठीक है, लेकिन अब ये तो फंस गया कि भारत के मुख्य न्यायाधीश को पद की शपथ कौन दिलवाता है, तो इन्हें दोस्तों वही दिलवाएगा जो कि इन, ये दिए थे जिसको, ठीक है ना, धोखा इसको दिए थे।
तो भारत के राष्ट्रपति हो जाएंगे। ये दोनों अपने में ही कार्य को करने करते हैं, ठीक है ना, दोनों अपने में कर लेते हैं। पद की ग्रहण की बात करें दोस्तों तो ठीक है ना। आप सभी से मैं फिर से रिक्वेस्ट करता हूं कि फिर से अगर दोस्तों आप सभी हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए अभी तक तो प्लीज़ यार चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो आप तक सबसे जल्द पहुंचे। अगर आप सभी भी Bihar police, Delhi police, SSC, MTS, UP police और दिल्ली पुलिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे दोस्तों इसी चैनल पर डेली प्रीवियस इस क्वेश्चन अपलोड किए जाते हैं। आप सभी नहीं देखे तो जाकर के प्ले लिस्ट चेक कर लीजिएगा, वहाँ से आप सभी को सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे, ठीक है ना। बात कर लेते हैं दोस्तों अट्ठाईस नंबर प्रश्न कर रहा है कि भारत के प्रथम मुसलमान राष्ट्रपति कौन थे? भारत के प्रथम मुसलमान राष्ट्रपति की बात करें दोस्तों तो डॉक्टर जाकिर हुसैन जी हो जाते हैं, जो कि ये प्रश्न पूछने का चांस बनता है because ये मुसलमान थे, इसीलिए दोस्तों पूछ सकता है, ठीक है ना। थोड़ा सा हटके हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों उनतीस नंबर, निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति कौन थे? निर्विरोध जो चुने गए जो राष्ट्रपति थे दोस्तों उनका नाम हो जाता है नीलम नीलम संजीव रेड्डी हो जाता है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है दोस्तों तीस नंबर, संविधान में राष्ट्रपति शासन का प्रावधान किस अनुच्छेद में दिया गया? देखो ये प्रश्न अभी जो पीछे ये रिपीट कर रहा है प्रश्न नहीं, इसका राइट आंसर हो जाए तीन सौ छप्पन दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, तीन सौ छप्पन हो जाएगा, जो कि मैं अभी क्वेश्चन करवा चुका हूँ, ठीक है ना। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं। प्रश्न नंबर इकतीस दोस्तों कह रहे हैं कि भारत के राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत कर सकता है? जो आ, दोस्तों जो अपना राष्ट्रपति है वो अगर आपातकाल की घोषणा घोषणा करता है तो किसके अंतर्गत वो कर सकता है? तो वो अनुच्छेद अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत दोस्तों वो आपातकाल की घोषणा को घोषित करता है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसके थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं दिया क्या? इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं, इसका नहीं, अभी मैं हाँ इसी का इंपॉर्टेंट पॉइंट थोड़ा सा देख लेते हैं दोस्तों। ये आपातकाल हाँ इसमें बताऊंगा। कह रहे कि बत्तीस नंबर कि भारत में अभी तक कितने बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया है? भारत में अभी तक आपातकाल कितने बार दोस्तों घोषित किया गया है? तो वो तीन बार दोस्तों आपातकाल घोषित किया गया है अभी तक की बात करें तो, ठीक है ना। देख लेते हैं इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों कि भारत में अभी तक तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया है, किया जा चुका है अब तक दोस्तों। बात करें उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ इकहत्तर में और उन्नीस सौ पचहत्तर में दोस्तों ये घोषित किया गया है, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर तैंतीस का रहा है कि भारत का राष्ट्रपति का अध्यक्ष कौन होता है? तो भारत के राष्ट्रपति के अध्यक्ष की बात करें तो भारत की कार्यपालिका का अध्यक्ष ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। भारत की कार्यपालिका का अध्यक्ष जो होता है उसका अध्यक्ष हो जाता है राष्ट्रपति का। अगला प्रश्न है चौंतीस नंबर, भारत का राष्ट्रपति किसके द्वारा चुना जाता है? तो भारत के राष्ट्रपति की बात करें दोस्तों तो किसके द्वारा चुना जाता है? तो संसद और विधानसभा सदस्यों द्वारा चुने जाते हैं।
अगला प्रश्न दोस्तों पैंतीस नंबर, संघ की कार्यपालिका की शक्ति किसमें निहित होती है? तो संघ की कार्यपालिका की शक्ति की बात करें दोस्तों तो भारत के राष्ट्रपति में निहित होते हैं। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आप सभी का। अगले प्रश्न दोस्तों छत्तीस नंबर का रहा है कि, और यहाँ पर देख लेते हैं संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। यह अनुच्छेद तिरपन के अनुसार ये करवाया जाता है कि आपकी ये शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, ये अनुच्छेद तिरपन में बताया गया। ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है ना। अगला दोस्तों छप्पन छत्तीस नंबर, भारत के राष्ट्रपति किस आयोग का गठन करता है? तो भारत के राष्ट्रपति की बात करें कि कौन सा आयोग का गठन करता है, तो वित्त आयोग का गठन करता है दोस्तों राष्ट्रपति अपना, ठीक है ना। अगला प्रश्न दोस्तों सैंतीस नंबर, सभा, सभा का विघटन, सभा नहीं होगा कुछ, लोकसभा का विघटन, लोकसभा का विघटन दोस्तों लोक आगे लगा दीजिएगा नहीं तो परलोक हो जाएगा। लोकसभा का विघटन किसके शक्ति आ, करने की शक्ति किसके पास है? तो राष्ट्रपति के पास है ना। जो भी अभी आ रहा है दोस्तों उसका आंसर तो राष्ट्रपति होगा और हो भी रहा है ना। अड़तीस नंबर है कि संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलवाता है? तो राष्ट्रपति बुलवाता है, भारत का राष्ट्रपति। सारे प्रश्न इंपोर्टेड और वीवीआई और सिलेक्टेड हैं। मैं बार बार दोस्तों बोल रहा हूँ कि प्रश्न को कॉपी में नोट जरूर कीजिएगा या लास्ट तक इंतजार कीजिए, क्योंकि मैं लास्ट में दोस्तों बताने वाला हूँ कि आप सभी इसका पीडीएफ कहाँ पर जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। बात करते हैं उनतालीस नंबर प्रश्न की, भारत का राष्ट्रपति को त्यागपत्र की सूचना कौन देता है? तो भारत के राष्ट्रपति अगर त्यागपत्र की बात करें ना जी, तो उपराष्ट्रपति देता है। भारत के उपराष्ट्रपति ये दोनों अपने में ही त्यागपत्र देते रहते हैं। अगर राष्ट्रपति को त्यागपत्र देना रहे तो उपराष्ट्रपति को, अगर उपराष्ट्रपति को त्याग देना रहे तो राष्ट्रपति को देंगे, ठीक है ना। ये दोनों अपने में करते रहते हैं। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं चालीस नंबर, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत का राष्ट्रपति हो जाएगा, option number B, option number B Bharat के राष्ट्रपति हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं, प्रश्न नंबर इकतालीस। प्रश्न नंबर इकतालीस कर रहा है कि कौन सा व्यक्ति कार्यवाहक राष्ट्रपति तथा उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश बना? दोस्तों ये इकतालीस नंबर प्रश्न कर रहा है कि कौन सा व्यक्ति कार्यवाहक राष्ट्रपति का कार्य करते हुए भी तथा उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश बना? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद दी दियालतुल्लाह, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों बयालीस नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि किसी व्यक्ति को दोषी पाए जाने पर उसे कौन क्षमादान दे सकता है? दोस्तों अभी हम लोगों ने 40 प्रश्नों को ही कवर किया, अभी 20 प्रश्न भी बाकी है जो कि अभी कवर करने वाले हैं। करें किसी व्यक्ति को दोषी पाए जाने पर उसे क्षमादान कौन कर सकता है? तो उसे क्षमादान दोस्तों भारत के राष्ट्रपति किधर गए? हाँ ऑप्शन नंबर डी में है कि भारत के राष्ट्रपति ही उन्हें क्षमादान दे सकते हैं कि चल भाई तूने तो ये काम कर दिया, लेकिन आज के बाद अगली बार ऐसा काम मत करना, मैं तुम्हें क्षमादान देता हूँ, ठीक है ना।
अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं। फोर्टी थ्री नंबर प्रश्न है कि राष्ट्रपति पद पर दो बार लगातार लगातार दो बार राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? राष्ट्रपति पद में लगातार दो बार राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं दोस्तों, ये प्रश्न पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लगातार दो बार राष्ट्रपति चुने गए। अब देखिए ये सब कैसे व्यक्ति थे यार जिन्हें दो बार राष्ट्रपति बनाया गया है। और आजकल तो एक बार बनाते बनाते प्रधानमंत्री हो या राष्ट्रपति हो या मुख्यमंत्री हो एकदम त्राहिमाम हो जा रहा है। नहीं, बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की ओर। फोर्टी फोर्टी फोर नंबर का है कि भारत का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? तो भारत के संवैधानिक अध्यक्ष की बात करें दोस्तों तो भारत का राष्ट्रपति ही होता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इज राइट आंसर. अगला प्रश्न है दोस्तों फोर्टी फाइव नंबर, राज्यसभा में राष्ट्रपति का सॉरी रा, राज्यसभा में भारत का राष्ट्रपति कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? यहाँ पर सिर्फ राज्यपाल की बात किया जा रहा है, न कि लोकपा लोकसभा और राज्यसभा दोनों की बात नहीं किया जा रहा है, सिर्फ राज्यसभा की बात करें तो इसमें दोस्तों देखिए कंफ्यूजन हो सकता है, इसमें राइट आंसर बारह हो जाएगा। अभी जब मैं पीछे क्वेश्चन करा रहा था तो वहाँ पर एक आया था कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों आया था, जिसमें कि चौदह सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर दोस्तों लोकसभा और राज्यसभा नहीं है, केवल इसमें राज्यसभा है, तो राइट आंसर बारह हो जाएगा। ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा। अगले प्रश्न पर बात कर लेते हैं छियालीस नंबर, सभा में भारत का राष्ट्रपति कितने एंग्लो इंडियन को मनोनीत कर सकता है? तो कितने एंग्लो इंडियन को मनोनीत कर सकते हैं दोस्तों? तो वो दो कर सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, दो को कर सकते हैं, option number A, sorry option number A हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों सैंतालीस नंबर, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन कितने वर्षों के लिए रह सकता है? तो किसी राज्य में राष्ट्रपति की शासन की बात करें तो तीन वर्षों तक दोस्तों लगा सकते, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई रोकेगा भी नहीं। अगले बार तो कोई जरूर बोलेगा कि आप तो चार साल आ गए। अड़तालीस नंबर है कि राज्य में राष्ट्रपति शासन की घोषणा कौन करता है? तो राज्य में राष्ट्रपति शासन की घोषणा की बात करें तो अपना राष्ट्रपति ही करते हैं, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, दूसरा कौन आएगा करने के लिए। अगला प्रश्न है दोस्तों उनचास नंबर, राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है? तो राज्यपाल की नियुक्ति की बात करें तो भारत का राष्ट्रपति करता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों पचास नंबर, राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है? तो राज्यपाल की नियुक्ति की बात करें दोस्तों तो भारत का राष्ट्रपति हो जाता है। यार क्वेश्चन करने से ये नहीं लग रहा कि राष्ट्रपति ही ज़्यादातर ले भारत के कार्यों को कर रहे हैं, प्रधानमंत्री तो बैठे रह रहे हैं, नहीं। अगले प्रश्न को ऐसा बात नहीं है, बात करते हैं प्रश्न नंबर इक्यावन का, भारत का महा महान्यायवादी को कौन नियुक्त करता है? तो भारत के महान्यायवादी को दोस्तों भारत के राष्ट्रपति ही नियुक्त करता है।
ठीक है ना। अब बात कर लेते हैं दोस्तों बावन नंबर, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को कौन नियुक्त करता है? तो संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की बात करें तो ये दोस्तों राष्ट्रपति ही नियुक्त करता है। ऑप्शन नंबर दोस्तों ये हो जाएगा, जो कि अभी सोनी मनोज सोनी जी करके हैं यूपीएससी के अध्यक्ष की बात करें तो, ठीक है ना। संघ लोक सेवा आयोग की बात करें तो थोड़ा सा देख लीजिएगा, गलती भी बोल सकते हैं। तिरपन नंबर प्रश्न है कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसके द्वारा नियुक्त किए गए किए जाते हैं? तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा किए जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों चौवन नंबर, इनमें से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करता है? तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को दोस्तों भारत का राष्ट्रपति इसको नियुक्त करता है। अगला प्रश्न पचपन नंबर, भारत के द्वितीय राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो कि द्वितीय राष्ट्रपति के रूप में दोस्तों पद ग्रहण किए थे, ठीक है ना जी। छप्पन नंबर है कि राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का निधन कब हुआ था? राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का निधन दोस्तों कब हुआ था? तो सत्ताईस जुलाई पंद्रह दो हज़ार पंद्रह को हुआ था ना। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की, संतावन नंबर, भारत के चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति की बात करें तो रामनाथ कोविंद थे दोस्तों। अगला प्रश्न है अंठावन नंबर, इनमें से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति नहीं करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष और राज्यसभा अध्यक्षों की नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करता है। अब उनसठ नंबर है कि भारत के राष्ट्रपति का वेतन कितना होता है? दोस्तों इसका आंसर मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि कभी-कभी दोस्तों डेढ़ लाख भी कहीं बता रहा है और कहीं यहाँ पर पाँच लाख प्रति माह बता रहा है। तो इसका आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में रियल वाला थोड़ा सा कमेंट कीजिएगा अगर आप सभी पता होगा तो, ठीक है ना, नहीं तो ये तो पाँच लाख हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं साठ नंबर, भारत के राष्ट्रपति पद का गठन किसके द्वारा किया जाता है? तो संविधान सभा द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों इकसठ नंबर, वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी हैं। मुर्मू यहाँ सब गलती है। अगला इसके इनका थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर कर लेते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी हैं, जो कि द्रौपदी मुर्मू 25 जुलाई 2022 को राष्ट्रपति पद की शपथ ग्रहण की। राष्ट्रपति बनने से पहले वह झारखंड की राज्यपाल रह चुकी हैं। तो आज के लिए दोस्तों आप सभी के लिए इतना ही। आप सभी को वीडियो कैसा लगा इनमें जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो आप तक सबसे जल्द पहुंचे। और दोस्तों आप सभी अगर इस वीडियो का पूरा पीडीएफ चाहते हैं तो आप सभी कमेंट कीजिएगा दोस्तों, या आप सभी हमारे Telegram channel speed education official पर जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पर अपलोड कर दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। Thanks for watching my video.